A capacitor is charge from a 4 volt supply 50 times per second. एक सेकंड में कितनी बार हम उसको चार्ज कर रहे हैं? 50 बार चार्ज कर रहे हैं। तो डिस्चार्ज भी 50 बार ही कर रहे होंगे, तभी वो 50 बार चार्ज हो पाएगा। एक बार चार्ज किया, फिर डिस्चार्ज किया, फिर चार्ज किया, फिर डिस्चार्ज किया, तो एक सेकंड में ये हम 50 बार कर रहे हैं। And discharge through a milli ammeter, एक मिली एमीटर लगा के उसको हम डिस्चार्ज कर रहे हैं। तो इस तरह की कोई सिचुएशन रही होगी। ये मान लिया एक कैपेसिटर है, इसको चार्ज कर रहे हैं हम बैटरी लगा के, तो यहाँ पे कहीं ये बैटरी लगी होगी इस तरह से, ये स्विच होगा जो यहाँ कनेक्ट करेंगे तो बैटरी से ये चार्ज हो जाएगा, और जब ये चार्ज हो जाएगा तो इसको डिस्चार्ज करने के लिए एक मिली एमीटर लगाया हुआ है। ठीक, इस तरह की सिचुएशन रही होगी इसकी। जब ये यहाँ कनेक्ट होगा तो ये चार्ज हो जाएगा, फिर जब ये स्विच यहाँ कनेक्ट हो जाएगा तो डिस्चार्ज होगा, फिर यहाँ कनेक्ट होगा तो चार्ज होगा, फिर यहाँ कनेक्ट होगा तो डिस्चार्ज होगा। तो बेसिकली एक वाइब्रेटिंग स्विच होगा। तो ये हम कुछ इस तरह से बना सकते हैं, कुछ इस तरह से दिख रहा होगा आपको। ये है आपका वाइब्रेटिंग स्विच, एक कनेक्शन यहाँ है, एक कनेक्शन यहाँ है, और ये वाइब्रेट कर रहा होगा। ठीक है, एक मेटल प्लेट की तरह होगा, ये वाइब्रेट कर रहा होगा, कभी ऊपर कनेक्ट हो रहा होगा, फिर नीचे, फिर ऊपर, फिर नीचे, और एक सेकंड में ये 50 बार वाइब्रेट हो रहा होगा। तो 50 बार ऊपर कनेक्ट हो रहा होगा, 50 बार नीचे कनेक्ट हो रहा होगा, इस तरह से ये हो रहा होगा। और इसमें ये कह रहे हैं कि, अ, if the milli ammeter reads 1 milli ampere current, जो मिली एमीटर है वो एवरेज करंट कितनी मेजर कर रहा है, 1 मिली एम्पियर, तो कैपेसिटेंस की वैल्यू पूछ रहे हैं। ठीक है, तो जरा समझिए इसमें, मान लीजिए इसका कैपेसिटेंस सी है, बैटरी वी वोल्ट की है, तो जैसे ही आप इसको ऊपर कनेक्ट करोगे तो इस पर जो चार्ज आ जाएगा वो सी इंटू वी के बराबर होगा। फिर जैसे ये नीचे कनेक्ट होगा तो वैसे ये डिस्चार्ज हो जाएगा, और डिस्चार्ज एक सेकंड में 50 बार हो रहा है डिस्चार्ज, तो एक बार डिस्चार्ज होने में जो टाइम लगेगा इसका वो वन बाई फिफ्टी सेकेंड्स लगेगा। तो जो एवरेज करंट फ्लो होगी इसमें, जो करंट की वैल्यू आएगी वो क्यू अपॉन टी के बराबर हो जाएगी। क्यू कितना है आपका सी वी और टाइम कितना है वन बाई फिफ्टी, और वो आपको एवरेज करंट आपको दी है 1 milli ampere, ten is four minus three ampere is equal to C आपको निकालना है। वोल्टेज आपको दिया था फोर्टी वोल्ट, अ, फोर वोल्ट, और 50 ये ऊपर पहुँच जाएगा तो इंटू फिफ्टी कर लेंगे इसको। तो सी आपका आ गया one by two hundred into ten की पावर माइनस थ्री, तो आप इसको लिख सकते हो five into ten इस पावर माइनस सिक्स, तो उसका कैपेसिटेंस आपका हो गया 5 microfarad. So your answer is C part. अगला क्वेश्चन देखते हैं।
एक पैरेलल प्लेट कैपेसिटर है, उसकी कैपेसिटी 100 माइक्रोफैराड है और 50 वोल्ट की बैटरी से हम उसको चार्ज कर रहे हैं। बैटरी हटा दी है और प्लेट्स जो है हम उनकी प्लेट्स का सेपरेशन बढ़ा रहे हैं डिस्टेंस डबल होने तक। तो पूछ रहे हैं the additional energy given to the battery by the capacitor. ठीक है, the additional energy given to the battery by the capacitor. Battery लगी लगा के रखी हुई है हमने, ठीक है। एक पैरेलल प्लेट कैपेसिटर है, 100 माइक्रोफैराड कैपेसिटी है, उसकी 50 वोल्ट की बैटरी लगाई, लगा के बैटरी रखी है, जब वो फुल चार्ज हो जा रहा है उसके बाद हमने उसका सेपरेशन बढ़ाया। फिर ये पूछ रहे हैं the additional energy given to the battery by the capacitor, capacitor ने बैटरी को कितनी एनर्जी दे दी होगी। तो आप समझिए इसको आराम से। जैसे मान लीजिए कैपेसिटर है, कुछ इसके प्लेट्स के बीच का सेपरेशन होगा और इस तरह से एक बैटरी कनेक्टेड है। सी इसका कैपेसिटेंस होगा, वी वोल्ट की बैटरी है, कितनी एनर्जी होगी अभी कैपेसिटर के पास, तो वो होगी आपकी half C into V square. ये एनर्जी स्टोर होगी इनिशियल कैपेसिटर के पास। अब आपने क्या किया कि आपने इसके प्लेट्स का सेपरेशन बढ़ाया, प्लेट्स का सेपरेशन बढ़ेगा तो कैपेसिटेंस कम होगा। सेपरेशन अगर आप डबल करोगे तो कैपेसिटेंस आधा हो जाएगा, तो कैपेसिटेंस अब सी बाई टू हो जाएगा। तो अब जो कैपेसिटर के पास एनर्जी बची होगी वो आपकी होगी हाफ सी की जगह आप लिखोगे C by two into V square. ठीक, ये बात समझ में आ रही है आपको? तो पहले जो एनर्जी थी अगर मैं कैलकुलेट करूँ तो वो होगी हाफ कैपेसिटेंस है आपका हंड्रेड माइक्रोफैराड यानी टेन इस पावर माइनस सिक्स, और बैटरी है पचास वोल्ट की तो पचास का स्क्वायर करेंगे तो ये पच्चीस सौ हो जाएगा। तो अब ज़रा देखते हैं कि एक दो तीन चार, चार जीरो कैंसिल आउट हो जाएंगे, तो ये आपका आया twelve point five into ten power minus two. या लिख सकते हो आप इसको वन पॉइंट टू फाइव लिखना चाहो तो वन पॉइंट टू फाइव भी लिख सकते हैं इसको हम, लेकिन फिर पावर जो लगाएंगे इसमें वो माइनस वन लगाएंगे। ठीक है, चलो अभी इसको ऐसे ही रहने देते हैं। ये है इसकी इनिशियल एनर्जी। अगर फाइनल एनर्जी लिखना चाहेंगे हम तो इसको अभी हाफ हो जाएगी, six point two five into ten is power minus two joule. तो कितनी एनर्जी कैपेसिटर ने बैटरी को वापस दे दी होगी? कैपेसिटर के पास ये इनिशियल एनर्जी थी, ये फाइनल एनर्जी है। एनर्जी कैपेसिटर की कम हो रही है तो जो एनर्जी कम हो रही है वही कैपेसिटर ने एनर्जी बैटरी को वापस दे दी होगी। ठीक है, तो कितनी एनर्जी वापस दे दी होगी, तो वो आपकी हो जाएगी twelve point five minus six point two five into ten raise power minus two joule.
तो ये आपका आ जाएगा six point two five into ten power minus two joule. चाहो तो आप इसको लिख सकते हो sixty two point five into ten power minus three joule, या इसको आप लिख सकते हो one twenty five upon two into ten power minus three joule. इतनी जूल एनर्जी जो है वो कैपेसिटर ने बैटरी को वापस कर दी होगी। So your answer is A part answer बनेगा, बट थोड़ा सा करेक्शन है इसमें, ये अपॉन टू नहीं होगा यहाँ पे ये, ठीक है, ये जो लिखा हुआ है ये यहाँ अपॉन टू नहीं होगा, ये होगा आपका one twenty five into ten power minus three पूरे के नीचे अपॉन टू, जो कि ये लिखा हुआ है। So your answer is A part with minor correction in the power. A capacitor of 10 microfarad charged up to 250 volt is connected in parallel with another capacitor of 5 microfarad which is charged up to 100 volt. Common potential पूछ रहे हैं। तो एक कैपेसिटर आपके पास था 10 माइक्रोफैराड का और 250 वोल्ट से चार्ज किया था, तो उस पर चार्ज कितना आ जाएगा, Q is equal to C V, तो ये आ जाएगा 2500 माइक्रोकूलाम और इसका कैपेसिटेंस कितना था 10 माइक्रोफैराड। फिर एक दूसरा कैपेसिटर है, उसका कैपेसिटेंस है 5 माइक्रोफैराड और उसको 100 वोल्ट से चार्ज किया तो उस पर जो चार्ज आ जाएगा वो आपका आ जाएगा 500 माइक्रोकूलाम। अब कॉमन पोटेंशियल पूछ रहे हैं, जब दोनों को पैरेलल में कनेक्ट करेंगे तो कॉमन पोटेंशियल कितना होगा। तो अगर इसकी पॉजिटिव प्लेट से इसकी पॉजिटिव प्लेट कनेक्ट करिए और इसकी नेगेटिव से नेगेटिव, जब कुछ नहीं दिया जाता तो यही मानते हैं, तो जो नेट पोटेंशियल आएगा वो आ जाएगा Q net upon C net. Net charge हो जाएगा आपका 3000 माइक्रोकूलाम और नेट कैपेसिटेंस हो जाएगा 15 microfarad. So it is 200 volt common potential. So your answer is D part. A capacity, the capacitor of capacity 10 microfarad is charged, charged to 40 volt and second capacitor of 16 microfarad is charged to 30 volt. They are connected in parallel. The amount of charge that flows from smaller capacitor to the higher capacitor. बना लेते हैं। एक कैपेसिटर है 10 माइक्रोफैराड का, सी वन टेन माइक्रोफैराड, और उसको 40 वोल्ट से चार्ज किया गया था, यानी इस पे जो चार्ज होगा वो 400 माइक्रोकूलाम होगा, पॉजिटिव ये नेगेटिव। एक दूसरा कैपेसिटर है, ये है आपका 16 माइक्रोफैराड का और इसको 30 वोल्ट से चार्ज किया गया है, तो इस पे जो चार्ज आएगा वो 480 माइक्रोकूलाम का चार्ज आ जाएगा। इसकी ये पॉजिटिव प्लेट, ये नेगेटिव प्लेट। अब हमने इनको कनेक्ट कर दिया तो ये पूछ रहे हैं कितना चार्ज फ्लो कर जाएगा। तो ऑब्वियसली इसको 40 वोल्ट से चार्ज किया गया था, इसको 30 वोल्ट से चार्ज किया गया था, तो ये हायर पोटेंशियल पे है, ये लोअर पोटेंशियल पे है, तो हायर पोटेंशियल से लोअर पोटेंशियल की तरफ चार्ज मूव करेगा। अब सिंस इसका कैपेसिटेंस कम है, इसका कैपेसिटेंस ज़्यादा है, तो ऐसा, ऐसा भी आप कह सकते हो कि छोटे कैपेसिटर से बड़े कैपेसिटर की तरफ चार्ज फ्लो करेगा इस पर्टिकुलर केस में। तो यहाँ से चार्ज मान लिया फ्लो कर रहा है क्यू, और चार्ज तब तक फ्लो करेगा जब तक कि दोनों का पोटेंशियल सेम नहीं हो जाता। यानी अब इस पर जो चार्ज बचेगा वो बचेगा क्यू वन माइनस क्यू, और इस पर जो चार्ज हो जाएगा वो हो जाएगा क्यू टू प्लस क्यू, और तब तक ये फ्लो करेगा जब तक कि दोनों का फाइनल पोटेंशियल सेम ना हो जाए। तो अब आप ये कह सकते हो कि दोनों का फाइनल पोटेंशियल सेम होगा तो वो हो जाएगा Q one minus Q upon C one, Q by C potential difference होता है, और यही पोटेंशियल डिफरेंस दूसरे कैपेसिटर के अक्रॉस होगा तो वो हो जाएगा Q two plus Q upon C two. ठीक, तो हमें ये चार्ज निकालना है, कितना चार्ज फ्लो कर जाएगा, सॉल्व कर लेते हैं। ठीक है, क्यू वन कितना था 400 माइनस क्यू निकालना है, और सी वन जो है वो 10 है, इक्वल टू क्यू टू कितना है तो वो है 480 plus Q upon C two कितना है 16। ठीक है, थोड़ा कैंसिल करते हैं, तो 2 से कैंसिल करेंगे 5 टाइम्स, ये कितने टाइम्स जाएगा 8 टाइम्स। अब हम क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेते हैं, three two double zero minus eight Q is equal to five into four eighty and that is two four double zero plus five Q. तो ये इधर आ जाएगा तो इधर बचेगा आपका 800, और ये इधर आ जाएगा तो ये बचेगा आपका थर्टीन क्यू, अगर मैंने सब कुछ ठीक किया है तो। तो यहाँ से जो क्यू आएगा वो आपका आ रहा है एट हंड्रेड अपॉन थर्टीन। बाकी कैलकुलेशन आप एक बार खुद भी देख लेना, मेरे हिसाब से eight eight hundred upon thirteen आ रहा है, और एट हंड्रेड अपॉन थर्टीन बनेगा आपका, तो ये डिवाइड करके अराउंड 61 या 60 के आसपास आपको आंसर मिल जाएगा। 61 पॉइंट समथिंग आ रहा है, तो इसमें जो नियरेस्ट आंसर है वो है आपका बी पार्ट 60। तो लगभग 60 माइक्रोकूलाम जो है वो चार्ज फ्लो कर जाएगा। भाई कैलकुलेशन एक बार आप खुद से कर लेना। A capacitor of capacity C1 is charged up to potential V volt and then connected in parallel to uncharged capacitor of capacity C2. The final potential difference पूछ रहे हैं, तो बहुत ही आसान है। पहले कैपेसिटर पे जो चार्ज आएगा वही नेट चार्ज बन जाएगा, क्योंकि दूसरा कैपेसिटर तो अनचार्ज है, तो जो नेट चार्ज आपका आएगा वो आपका आ जाएगा सी वन वी के बराबर, और नेट कैपेसिटेंस जो आएगा वो दोनों को पैरेलल में कनेक्ट किया तो C one plus C two के बराबर आ जाएगा। तो जो फाइनल पोटेंशियल आएगा वो आएगा Q net upon C net, and that is it, and that is C1V upon C1 plus C2. So your answer is B part.
Two capacitors of capacitance 3 microfarad and 6 microfarad are charged to a potential of 12 volt each. दोनों को 12 वोल्ट से चार्ज किया गया, ठीक है। They are now connected to each other with the positive plate of each joint to the negative plate of other. मतलब पॉजिटिव से नेगेटिव, नेगेटिव से पॉजिटिव, इस तरह से कनेक्ट किया गया। तो बनाते हैं इसको। एक कैपेसिटर था 3 माइक्रोफैराड का, 12 वोल्ट से चार्ज किया गया, तो इस पे जो चार्ज आ जाएगा वो 36 माइक्रोकूलम का चार्ज होगा। मान लिया ये वाली प्लेट मैंने मान लिया पॉजिटिव है और ये वाली प्लेट मैंने मान लिया नेगेटिव है। कितना चार्ज है? 36 माइक्रोकूलम का। एक दूसरा कैपेसिटर है, ये आपका 6 माइक्रोफैराड का, इसको भी 12 वोल्ट से चार्ज किया है, तो इस पे 72 माइक्रोकूलम का चार्ज आ जाएगा। अब इसको अपोजिट दिखाते हैं, इसको पॉजिटिव दिखाते हैं और इसको नेगेटिव दिखाते हैं। और अब इनको कनेक्ट कर दिया पॉजिटिव को नेगेटिव के साथ और इस नेगेटिव को पॉजिटिव के साथ। तो अब जो नेट चार्ज आएगा, अब जो नेट चार्ज आपका आएगा वो ऐड नहीं होगा, वो सब्ट्रैक्ट होगा, ठीक है। अगर आप इस इस पे देखोगे, ये जो आप ये जो डॉटेड मैं बना रहा हूँ, ये एक सिस्टम है और ये आइसोलेटेड सिस्टम है, इसका कहीं किसी से डायरेक्ट कनेक्शन नहीं है। तो इस वाली प्लेट पे है प्लस थर्टी सिक्स, इस वाली प्लेट पे माइनस सेवेंटी टू, तो नेट चार्ज जो आएगा वो माइनस थर्टी सिक्स माइक्रोकूलम आ जाएगा इस सिस्टम पे। इसी तरह से अगर आप ये वाला सिस्टम कंसीडर करोगे, ये वाला सिस्टम, ये दो प्लेट, ये भी आइसोलेटेड सिस्टम है, ये प्लेट्स किसी से डायरेक्ट कनेक्टेड नहीं है, कहीं को कोई कनेक्शन नहीं है। तो इस पे है माइनस थर्टी सिक्स और यहाँ पे है आपका प्लस सेवेंटी टू, तो इस पे total charge plus seventy two microcoulomb आएगा, प्लस थर्टी सिक्स माइक्रोकूलम आएगा, ठीक है ना। यहाँ पे माइनस थर्टी सिक्स है, यहाँ प्लस सेवेंटी टू है, तो कितना आ जाएगा आपका प्लस थर्टी सिक्स माइक्रोकूलम आएगा। तो जब आपने पॉजिटिव को नेगेटिव से, नेगेटिव को पॉजिटिव से इस तरह से कनेक्ट किया है, तो जो नेट चार्ज सिस्टम पे आएगा वो आपका आने वाला है 36 माइक्रोकूलम। और जो नेट कैपेसिटेंस होगा पैरेलल में वो तो simply C one plus C two ही होगा, तो वो बनेगा 9 माइक्रोफैराड। तो जो फाइनल पोटेंशियल डिफरेंस आएगा Q net upon C net and that is 4 volt. So your answer is A part. तो आपको दोनों तरीके आने चाहिए। अगर कुछ नहीं कहा गया है तो हम डायरेक्टली पॉजिटिव को पॉजिटिव से, नेगेटिव को नेगेटिव से कनेक्ट करते हैं, नेट चार्ज दोनों का सम हो जाता है। लेकिन अगर ऐसा कहा गया कि पॉजिटिव को नेगेटिव से, नेगेटिव को पॉजिटिव से कनेक्ट किया गया, तो नेट चार्ज जो आएगा वो उनके डिफरेंस से आएगा। A thin metal plate P is inserted halfway between the plates of a parallel plate capacitor of capacitance C in such a way that it is parallel to the two plates. Draw करते हैं।
इस तरह की सिचुएशन है। एक प्लेट ये है कैपेसिटर की, एक प्लेट ये है, मान लिया। ये एक पैरेलल प्लेट कैपेसिटर था और एक मेटल प्लेट इंसर्ट करिए इसके बीचों बीच, लेकिन आधी डेप्थ तक इन, इन, मतलब इंसर्ट करिए, हाफ वे यहाँ तक इंसर्ट करिए आपने। थिन मेटल प्लेट है, इस तरह से इंसर्ट करिए। अभी पूछ रहे हैं कि नेट कैपेसिटेंस बताइए, पुराना कैपेसिटेंस कितना था? तो पुराना कैपेसिटेंस उन्होंने दिया है सी और सी की वैल्यू होगी A epsilon naught over D. अब नया कैपेसिटेंस कितना होगा, तो ये डिस्टेंस हो जाएगी डी बाई टू, इसका एरिया होगा ए बाई टू। ये वाली डिस्टेंस भी हो जाएगी डी बाई टू, इसका भी एरिया कितना होगा ए बाई टू। और ये जो नीचे कैपेसिटर है ये डिस्टेंस होगी डी, लेकिन इसका एरिया होगा ए बाई टू। तो बेसिकली अब आपके पास सिचुएशन ये है कि ऊपर वाली ब्रांच में दो कैपेसिटर सीरीज में लगे हुए हैं और नीचे वाली ब्रांच में एक कैपेसिटर है और ये दोनों आपस में पैरेलल में है, ठीक। इनकी कैपेसिटेंस लिखते हैं, तो इसका कैपेसिटेंस हो जाएगा A by two epsilon naught over D by two. तो ये बाई टू से बाई टू कैंसिल आउट हो गया, यानी इसका कैपेसिटेंस आ रहा है सी, और इसका भी कैपेसिटेंस कितना आएगा सी। जरा इसका कितना आएगा जरा देखते हैं, तो A by two epsilon naught over D, तो इसका कैपेसिटेंस आ जाएगा सी बाई टू। सी से कंपेयर कर रहे हैं ना हम, सी आपका A epsilon naught over D है, तो सी से हम कंपेयर करके लिख रहे हैं, तो इसका भी सी, इसका भी सी और इसका सी बाई टू। अब हमें नेट कैपेसिटेंस सी है, तो सी और सी अगर ये सीरीज में है तो इनका नेट कैपेसिटेंस हो जाएगा सी बाई टू, और ये सी बाई टू और ये सी बाई टू पैरेलल में है तो नेट फाइनल कैपेसिटेंस सी ही आ गया। तो आपका फाइनल जो आंसर आएगा वो कितना आएगा, वो सी ही आएगा। और ये बिल्कुल ठीक है, मेटल प्लेट को इंसर्ट करने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा, उसकी कोई थिकनेस नहीं है। इवन इसमें तो कहा गया है कि हाफ वे तक इंसर्ट करिए, अगर ये मेटल प्लेट थोड़ा और अंदर तक इंसर्ट करी होती, कोई भी अननोन डेप्थ तक इंसर्ट करी होती, ठीक है, और अजीब तरीके से ये एरियाज डिवाइड हो गए होते, उससे भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता, फाइनल आंसर आपका स्टिल क्या रहता, सी ही रहता। तो आप चाहो तो इसको ध्यान भी रख सकते हो। Two capacitor C one and C two, C one जो है वो सी वन सी वन है और सी टू जो है वो ट्वाइस सी वन है। इस तरह से कनेक्टेड है, सर्किट में एक स्विच लगाया है। Initially switch is open and C one holds charge Q. C one पे कितना चार्ज है, क्यू चार्ज है, ये दिया हुआ है आपको। सी वन पे पहले से कितना चार्ज है, क्यू। स्विच को जैसे ही क्लोज करेंगे तो एट स्टेडी स्टेट जब चार्ज ऑन ईच कैपेसिटर, जब ये दोनों आपस में चार्ज हो जाएँगे तो हर कैपेसिटर पे चार्ज कितना आएगा, ठीक। तो आप जरा समझिए, जैसे आप इसको कनेक्ट करोगे और जब स्टेडी स्टेट आएगी तो कोई करंट नहीं होगी, तो रेजिस्टेंस यूजलेस हो जाएगा। तो ये दोनों कैपेसिटर आपके पैरेलल में होंगे और पैरेलल में पोटेंशियल सेम होता है, ठीक। तो इस पर मैंने कहा कि या आप चाहो तो डायरेक्ट कर सकते हो। नेट चार्ज सिस्टम के पास है क्यू, यही डिस्ट्रीब्यूट होगा दोनों कैपेसिटर्स पे। पैरेलल में पोटेंशियल सेम होता है, तो पोटेंशियल होता है आपका, या क्यू इज इक्वल टू होता है आपका सी वी, और पैरेलल में पोटेंशियल सेम है तो चार्ज कैपेसिटेंस के प्रोपोर्शन में डिस्ट्रीब्यूट होगा। कैपेसिटेंस का प्रोपोर्शन वन इस टू टू दिख रहा है तो चार्ज भी वन इस टू टू रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट होगा। टोटल चार्ज आपके पास क्यू है, उसको वन इस टू टू रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट करते हैं तो पहले को मिलेगा क्यू बाई थ्री और दूसरे को मिलेगा two times Q by three. So your answer is B part. A parallel plate capacitor has an electric field of ten raised power 5 volt per meter between the plates. Electric field आपको दिया है। If the charge on each plate is 1 microcoulomb, force on each capacitor पूछ रहे हैं, तो force on each capacitor, force कितना लगेगा, ठीक। तो आप जरा समझो, फोर्स का जो फॉर्मूला, जो इलेक्ट्रिक फील्ड होता है आपका कैपेसिटर की प्लेट्स के बीच में, तो वो होता है सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट, या फिर आप इसको लिख सकते हो Q by A epsilon naught. ये इलेक्ट्रिक फील्ड होता है, ये आपको दिया हुआ। और जो फोर्स होता है, फोर्स वो आपका होता है Q square by two A epsilon naught. Negative होता है, निगेटिव का मतलब अट्रैक्शन का फोर्स होता है, खैर हमें सिर्फ यहाँ मैग्नीट्यूड बताना है। तो ये फोर्स होता है। तो फोर्स आप ऐसा समझ सकते हो कि फोर्स जो होगा वो ऐसा हो सकता है कि क्यू एक प्लेट पे charge into electric field upon two के बराबर, ये नेट इलेक्ट्रिक फील्ड है, ठीक है। अगर इस फॉर्मूले को आप एक्सपेंड करके लिखोगे तो Q upon A epsilon naught को लिख लो ई, एक क्यू ऊपर बचेगा, एक टू नीचे बचेगा, तो सारी वैल्यू डाल देते हैं। चार्ज है वन माइक्रोकूलम यानी ten power minus six, electric field है ten power five upon two, तो ये आपका आ जाएगा ten power minus point one upon two and that is point zero five newton. इतना फोर्स लगेगा प्लेट्स के बीच में। B part. In the circuit shown in the figure, C जो दिया है वो सिक्स माइक्रोफैरेड है। तो charge stored in the capacitor of capacitor, इसमें कितना चार्ज स्टोर होगा, और दस वोल्ट की बैटरी लगी है, दोनों अर्थिंग है। अर्थिंग का मतलब आप ये मान सकते हो कि दोनों आपस में कनेक्टेड हैं। तो सिंपल डायग्राम ये है कि दो कैपेसिटर हैं, एक सी है और एक टू सी है, और उनके साथ हमने एक बैटरी लगा दी है। कितने वोल्ट की बैटरी लगाई है, दस वोल्ट की हमने ये बैटरी लगा दी है, सी टू सी। चार्ज पूछ रहे हैं कितना स्टोर होगा, तो चार्ज तो दोनों पे सेम ही स्टोर होगा, जो इस पे स्टोर होगा वही इस पे स्टोर होगा, क्योंकि दोनों सीरीज में। अब चार्ज निकालने का बहुत आसान तरीका क्या है, आप नेट कैपेसिटेंस निकालो, पोटेंशियल पता है, Q equal to C V लगा देना। तो नेट कैपेसिटेंस आपका आ जाएगा C into two C upon three C, तो ये आ जाएगा टू सी बाई थ्री। ये आ गया नेट कैपेसिटेंस। सी की वैल्यू है six microfarad, two by three into six and that is four microfarad net capacitance आ गया। और दस वोल्ट की बैटरी है तो फोर्टी माइक्रो कूलाम का चार्ज स्टोर होगा, दोनों पे ही सीरीज में चार्ज सेम होता है। So your answer is C part.